काफी डिश टीवी के ऐसे उपर भोगता है जिने ये समस्या से उजागर होना पड़ता है और वो यही कहते हैं कि हमारे सटव बॉक्स में चैनल स्कैन एरर आ गया है अब इस चैनल स्कैन एरर से कैसे निजात मिलेगी यह कैसे ठीक होगा क्योंकि हमने गलती से कुछ बदलाव कर दिया कुछ फ्रिक्वेंसी में या किसी भी तरह का इंपुट में बदलाव कर दिया चेंजिस कर दी छेड़ खानी कर दी कह लिजिए और वो जो है अब क्या हो गया चैनल स्कैन एरर आ अब जो है हम अपने सटव बॉक्स में चैनल देख नहीं पा रहे हैं कोई भी बटन काम नहीं कर रहा है ना वोल्म का काम कर रहा है ना मैन्यू का आ रहा है तो हम प्रशान हो गए हैं करे तो करे क्या क्या हमारा बॉक्स खराब हो गया नहीं चिंता करने की बात नहीं है आपका बॉक्स बिल्कुल भी खराब नहीं हुआ है आपका बॉक्स बिल्कुल शुरक् सब्सक्राइब कीजिए बाइल आकन को प्रेस कीजिए नोटिफिकेशन आगे इसी तरह के पाते रहने के लिए तो दोस्तों सिधा हम आचुके हैं टीवी स्क्रीन की और आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके भी डिश टीवी के बॉक्स में या फिर जिंग सूपर है तो आपको परिशान नहीं होना है हमारी वीडियो को कम्प्लीट देखिए स्टप बे स्टप हम आपको समझाएंगे कि आपको करना क्या है अब यहां पर लिखा हुआ आ रहा है कि प्लीज प्रेस था ओके बटन और रिमोट तो रिस्टोर यूर चैनल अगर फिर भी प्ल होजेंगे कि अब करें तो करें क्या तो परिशान होने की जुरूरत नहीं है यह सिर्फ एक छोटी सी गलती जो हमसे होती है उसी के वैजा से चैनल स्कैनर आता है इसके कहीं कारण हो सकते हैं लेकिन बेसिकली जो कारण जो पाया जाता है वो यही है कि हम जो है जब फ्रिक् से दी नहीं जारे तो यह प्रोड़म जो है वह आती है आपको करना कुछ नहीं है अगर इस प्रोलम में प्रोल्म करना चाहते है तो आपको बटन दवाने की जूरूरत नहीं है simply जो आपके remote में menu button दिया गया है आपको अपने menu button पर ध्यान देना है और जो menu button आपको तब तक दबाए रखना है जब तक आपके set of box में advance setting को option open नहीं हो जाता अब जो menu button आप देख रहे हैं इसको प्रेस करें रखिए और set of box के सामने set of box में भी इसको light है वो blink होती रहेगी green color की और जो आपका remote है उसको menu button को दबाए रखना है चोड़ना बिल्कुल भी नहीं है और इससे होगा क्या आपके set of box में कुछी शंड में कुछी देर में advance setting को option open हो जाएगा जैसे वह open होगा तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि मारे कुछ इस परकार की जानकरी सामने आ जाएगी menu button हमने continuously दबाए रखा हमने कोई भी changes नहीं की सामने आप देख सकते हो advance settings automatically हमारे भी चागया अब यहाँ आप आप देख सकते हैं कि satellite frequency, polarity, symbol rate, lnb type, dc quick switch, lnb power और save and scan को option आ चुका है अब यहाँ पर हमारी गलती क्या होई भी आप देख सकते हो कि symbol rate जो है वो हमारा खराब हो रखा है symbol rate जो है इसका रहता है 27500 जो की default frequency है सामने भी आपको मैंने mention कर दी है यही frequency आपको dish tv की रखनी है अगर आप कोई और frequency रखेंगे तो आपके problem आएगी इसलिए क्रिपया करके जो frequency सामने हमने आपको दिखाई है यही frequency आपको रखनी है frequency रहेगी 12688 polarity रहेगी vertical और symbol rate जो रहेगा वो रहेगा 27500 हमारा यहाँ पर गलत हो रखा है और यही वज़ए से जो है हमारा को channel scan एरर आया अब simply हम सको correct कर देंगे सही कर देंगे 27500 हमने कर दिया आप सामने देख सकते हैं अब हमारी कोई भी चैजिस करने की जूरू तो नहीं है universal LNB रहेगा this quick switch हम यूज नहीं कर रहे हैं इसके लिए हम उसको none रखेंगे अगर आप यूज कर रहे हैं तो आप यूज कर सकते हैं लेकिन फिलाहल में इसको none रखूँगा LNB पावर आपकी ओन रहेगी ताकि चैनल्स को स्कैन कर पाएं अब सिंपल आपको कुछ नहीं करना है save and scan कर देना है आप इसके बाद देखेंगे चमतकार होगा तमाम चैनल्स आपके वापिस आजाएंगे क्योंकि जब आपका help line पे call करते हैं तो वो कहते हैं आपके setup box खराब हो गया यह हो गया वो हो गया लेकिन आप सामने देख रहे हैं कि सिरिल हमें green मिल चुगे हैं और तमाम चैनल्स हमारे scan होने शूर हो गए रेडियो के भी और तमाम चैनल setup box में वापिस आ चुके हैं तो देखा अपने दोस्तों कितना असान तरीका था चैनल scan error को ठीक करने का और यहां पर आप बेना वजह ही परिशान हो रहे थे मुझे उमीद है यह वीडियो को काफी helpful रगी होगी काफी आपकी मदद की होगी इस वीडियो ने किर ऐने रहे रहे यह वीडियो़ की दख हो रिलगे ने किरम एसान उर्ट का वीडियो को कि मुझे तूस नि LISA बहे घए पह ठागी जला रहे आपकितना जला हो रहे У privacy आपकी आपकी दट भेमीद, दो रहे जहें।र ऑजा है, अज़ ब unwanted पर रहें ने एमेंसाने आपकी पsz acqu